कम से कम साउडेर से आदमी के तो काट चुके हैं ज्यादा कारली से मास निकाल ले से बहराईस सहर का ये चौखड़िया गाउं है यहाँ पर आदम खोर भेडियों की दैसत नहीं है यहाँ पर बंदरों की दैसत है 100-125 लोग ऐसे हैं जिनको ये बंदर काट चुके हैं नन्यम उन्ने बच्चों को भी इनोंने काटा है इस गाउं में जितने लोग हैं इन बंदरों से परेसान है जिसको लेकर आला अधिकारियों से सिकायद भी की गई है वन विभाग से भी इसकी सिकायद की गई है बच्चे को लड़का के काटा काला काट इसे भी अभी सुछा वागा है कितने दिनों से समस्या बनी अरे तो दो तेन साल से बहुत आतंग करते हैं कितने बंदरों के बारे तो कहा ऐसा जाता है कि अगर बंदर को आप छेड़िये ना तो पार्टे नहीं नहीं वही से तहलत हैं बच्चन का पिसकुट नाए दे मिला थे खाना नाए खिलावे मिला थे दुकान से कोई सामान लेकर चौड ले थे तुरंत नगेहूं पछवरे मेरे ना चावल बिचारे मिले काई से खाना बनावा जैसे लोग तो आपके गाउं में यहां कितने लोग होंगे जिनको यह बंदर काट चुके हैं अरे कम से कम साव डेर से आदमी को तो काट चुके हैं तीन लोग तो हमारे घर में भी काट चाल लोग का आपने इसकी आप लोगों ने सिकायत कहीं पर की इसकी है तो समस्या इतने दिनों से बनी हुई यह आप लोग खाली-कली पर चुछ नाया देते हैं कप्राट अप्रशन नौट दारत हैं अब मने एक नीग नीग चला थे तब हुझे नहीं के बच्चा को मैं चूली नी तुरंते नों चे दो रहत हैं रोटी उठाय ले जी जहें चाव लांटा कुछ भी काट आते हैं हमरे काटी से ज्यादा काड अपने सुरच्छा के लिए क्या सब्सक्राइब कर रहे हैं अपने सुरच्छा के लिए क्या करते हैं कि अधर कोई में काटा थे घर्मा बाइट के बनाई थे खाना पाने घर्मा खावा या थे तनको चूग जाओ कुछ उपसामान होते उस नहीं बचते चाहाए अजार रुपे के लवावे चाहाए सो रुपे के लवावे तुन बंदर उठाय ले जाते लिए नहीं है क्या नाम है आपको अभी काटा था अभी हाल फिलाल में परसो काटा क्या करते हैं कैसे बचाओ करेंगे आप इसलीए आप कर tsunami कौन पाए आपको कहा है पहले जए बंदर आपको जब क्यूंक करण क्ये रहा रहा ह। पर लमाई ठोकर रोटी उठाए लेगा हाथ में मतलब इसकी सिकायत आप लोगों ने कहीं कि पाल करें सुब है जब गाया चुब साथ इन इसको कब कर तो कि आपकर ले जाते हैं, खाना खा तो खाना चिन ले जाते हैं, खाना खाना रखाया तो खाना आप बूढ़े बच्चे जमान महिलाएं, साइध ही कोई ऐसा हो जिसको इन बंदरों ने छोड़ा हो, इस गाउं में बंदरों ने लोगों का जीना दुस्वार करके रख दिया है, साइध से एक सो पचीस लोग ग्रामिड ऐसे हैं, उसमें महिलाएं भी सामिल हैं, बच्चे भी सामिल हैं, पुरुज भी सामिल हैं, जिनको ये अपना निसाना बना चुके हैं, अब ये देखने वाली बात होगी, कि चौखड़िया गाउं के निवासियों को इन बंदरों से क निवाल में कि कि रिपोते।